कखे कि अई अफल युवर के अज़ों आज हम अपनीArδ llaz में करने जा रहे हैं वो पेंटिंग फोपेंटिंग को जिसको बनाना बहुत हीासान है इसमें देखे हमने रेड कलर के फोट के साथ प्लॉर बनाए है चलिए आईए आज की activity start करते हैं और सीखते हैं फोक पेंटिंग करना पेंटिंग करने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक white sheet इसना से मैं एक white sheet ली है उसके बाद poster color, red color और green color paint brush और फोक तो चलिए आईए आज की activity start करते हैं पेहले हम brush में अच्छे से paint लेंगे और फोक के back side को paint कर देंगे अच्छे से poop से paint लगाएंगे इसको dry नहीं रखना है बिल्कुल भी फोक सारा paint लगाएंगे फोक को तर उसके बाद यहां पे अराम से एक impression ले लेंगे फोक का इस तरह से फोक का impression आ गया जहां पे कम होगा उसको हम इस तरह से complete कर लेंगे brush के साथ फिर से हम वैसे ही करेंगे brush में paint लेकर अच्छे से फोक को paint लगा लेंगे फिर से एक और इंप्रेशन आ गया फोक का इसको भी हम नीचे से कर्व कर लेंगे बार बार से इस तरह से हम दुबारा दुबारा अलग लग जगा पे फोक के इंप्रेशन लेते जाएंगे तरह समधा लेते हम नीचे से मुबारा पेगा कि यहां पर हमारे फोक के सारे इंप्रेशन लग गए अब इसके बाद हम रेड कलर और फोक को साई पर रचेंगे अब हम लेंगे ग्रीन कलर ग्रीन कलर लेके हम ब्रेश में इसे ग्रीन कलर डिप कर लेंगे देखे हमने ब्रेश को अच्छे से कलर लगा लिया अब इसके बाद हम यहां पर इस तरह से लॉर का बेस बनाएंगे जो बॉटम होता है लॉर्ट का हम बना लेंगे जो बनाएंगे इतना करने के बाद फिर से ग्रीन क्लेरिट से डिप कर लेंगे ब्रेश को ग्लेर में डिप करने के बाद यहां से इनकी स्टैम्स ले आएंगे कि इस तरह से यहां के नीचे यहां पे हम इस तरह से ग्रास पना लेंगे इस तरह से नीचे ग्रास भी बन गए फ्लॉड बन गए फ्लॉड के साथ हम चोट-चोटे लीफ्स बना लेंगे कि यह देखिए यह हमारी फोक पेंटिंग बनकर तयार हो चुकी है तो आप भी इस एक्टिविटी को बनाएए और एंजॉई किजिए थैंक यू कि यह दो आप भी इस एक्टिविए प्लॉड लेंगे